आप देख रहे हैं WLBS News channel को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
नमस्कार दोस्तों, जय भीम। मैं सुरेश आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं संक्षेप में एक महत्वपूर्ण चर्चा आप लोगों के बीच में करना चाहता हूं और वो चर्चा इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि अभी जनगणना का कार्य मेरे ख्याल से शुरू हो गया है या यदि शुरू नहीं हुआ है यदि आपके शहर में गांव में, तो जल्द ही वो कार्य जो है चालू भी हो जाएगा। तो बौद्धों की जो जनसंख्या है, आपने देखा होगा, अगर आप महाराष्ट्र जाएं, उत्तर प्रदेश जाएं, बिहार जाएं, पश्चिम बंगाल जाए या देश के कई हिस्सों में अगर आप जाते हैं तो आपको काफ़ी बौद्ध अनुयायी नज़र आते हैं। लेकिन जो जनगणना के जब आंकड़े सामने आते हैं तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, एक परसेंट भी हमारी जो जनसंख्या है बौद्धों की नहीं है। तो आखिर ऐसा क्यों है? और जब ये जनगणना का कार्य चालू है तो उसमें हमें क्या करना चाहिए जिससे हमारी जो सही संख्या है वो देश के सामने, विश्व के सामने आए। तो हमारे बीच में है एक भंते जो कि इस विषय में भी काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं। धम्म की बातें तो बताते ही बताते हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात उनकी बता दूं कि इस समय वे ज, इस जनगणना में बौद्धों को क्या करना चाहिए, कैसे उन्हें अपना जो आप लोगों ने कई टेक्निकली चीज़ें देखी होगी कि कुछ लोग कहते हैं अगर हम बौद्ध लिखेंगे तो हमारी जो रिजर्वेशन मिलता है या आरक्षण मिलता है वो ख़त्म हो जाएगा। बहुत सारी ऐसी भ्रांतियां हैं, उन भ्रांतियों को किस प्रकार से हम दूर करें, इसी विषय की चर्चा करने के लिए मेरे साथ में है भंते धम्मशिखर जी, पूज्य भंते धम्मशिखर जी। आइए मैं उनसे बात करता हूँ इस बारे में जानकारी लेने के लिए। जो जनगणना चल रही है उसमें बौद्ध अनुयायियों को क्या करना चाहिए?
एक बात याद रखनी चाहिए कि बाबा साहब ने कहा था कि मैं यदि दो साल जी गया तो पाँच करोड़ लोगों को बौद्ध दिखा दूंगा। ये काठमांडू के भाषण के पश्चात महापं महाप्रकांड पंडित राहुल सांकृत्यायन जी को बाबा साहब ने कहा था। अब उस वाक्य को पूरा करने के लिए बौद्ध लोगों ने कितना प्रयास किया, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, या कितना प्रयास नहीं किया। तो उसमें बौद्धों की जो जनसंख्या है वो चौरासी लाख के आसपास बौद्धों की जनसंख्या है। अकेले महाराष्ट्र में पैंसठ लाख बौद्ध है, तो महाराष्ट्र के लोगों को हमने धन्यवाद देना चाहिए। साथों साथ जो अन्य जो राज्य है उनमें भी बौद्धों की संख्या बहुत है, तो और अन्य राज्य है उनमें भी बौद्ध संख्या, बौद्धों की संख्या काफ़ी कम ज़्यादा पैमाने में उपलब्ध है। जैसे कि हम आसाम अरुणाचल प्रदेश में देखते हैं तो वहाँ पर भी बौद्ध है, लेकिन वो जो है उनको शेड्यूल ट्राइब का आरक्षण उपलब्ध होता है। और जो महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और अन्य एरिया में जो शेड्यूल कास्ट अनुसूचित जाति के लोग जो बौद्ध बने, बाबा साहब के द्वारा धर्मांतरित बौद्ध जो बने हैं, तो वे लोग भी आरक्षण का लाभ ले रहे हैं। चूँकि लोगों को ये बताया गया है कि भैया अगर आप धर्म के कॉलम में हिंदू लिखेंगे तो आपको आरक्षण मिलेगा। इसी इसी वजह से लोगों के दिल दिमाग में यह बात बैठ गई कि हम अगर हिंदू नहीं लिखते तो हमारा आरक्षण ख़त्म हो जाएगा। लेकिन ऐसी जो बातें फैलाने फैलाई गई वो बातें सरासर गलत है और सरासर वह बातें जो है वो इस तरीके से गलत है क्योंकि उन बातों को हम आ, सही नहीं कह सकते क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट का जी आर पास हुआ है उसमें स्टेट गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशन है खास करके आ, जो बौद्ध लिखने के ऊपर में। जनगणना में स्पष्ट रूप से लिखा है कि सिख हिंदू और जो बौद्ध हैं इन लोगों को आरक्षण का पूरा पूरा लाभ मिल सकता है यदि वे अपने जाति के कॉलम में अपने पूर्वजों की जाति लिखे। तो इस तरीके से यानी अपने अनुसूचित जाति के कॉलम में या जो अनुसूचित जनजाति के कॉलम में एस सी एस टी के जो कॉलम होता है वो कॉलम नंबर सात है कॉलम नंबर आठ है। उस कॉलम नंबर आठ में यदि वो एस सी एस टी अपने पूर्वजों की जाति लिखते हैं तो यकीनन वो शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब की संख्या जो है वो बन, बन एक अच्छी तरीके से बन जाएगी और वो संख्या जो है वह संख्या फिर उस संख्या के आधार पर पार्लियामेंट में प्रतिवर्ष बजट निर्माण होता है और वो बजट एस सी एस टी के लोगों के लिए उपयोग में लाया जाता है। ठीक है, कम ज़्यादा मात्रा होता है, अब शासन प्रशासन किस तरीके से काम कर रहा है वो सब लोगों को पता है, लेकिन वो बजट मायने रखता है जिसके वजह जिस बजट के वजह से एस सी एस टी जो लोग हैं वो पढ़ पाते हैं, नौकरियाँ उपलब्ध कर पाते हैं और वो उच्च हायर एजुकेशन ले पाते हैं। तो अगर आरक्षण यदि ख़त्म हो जाए तो नौकरियाँ भी उपलब्ध नहीं हो पाएगी, शिक्षा भी उनको नहीं मिल पाएगी। और बाबा साहब का जो बाबा साहब ने जो बोला है कि जो उच्च शिक्षित बनना है, अमेरिका इंग्लैंड जाके उच्च शिक्षित बनना है, तो ऐसी उच्च शिक्षा वाली जो स्थिति है वो निर्माण नहीं हो पाएगी यदि बजट सही रूप से एस सी एस टी लोगों के लिए उपलब्ध ना हो तो। इसीलिए एस सी एस टी के जो बजट है सेंट्रल गवर्नमेंट से उपलब्ध कराने के लिए आपको शेड्यूल कास्ट के कॉलम में अपने पूर्वजों की जाति लिखनी है। बाबा साहब ने कहा था कि मैं यदि दो साल जी गया पाँच करोड़ लोगों को बौद्ध दिखा दूंगा। इस वाक्य को पूरा करने के लिए आप लोगों को खासकर जो बौद्ध है, जो बौद्ध अपने आप को बाबा साहब के अनुयायी मानते हैं, उन लोगों ने अपने धर्म के कॉलम में बौद्ध लिखना है। और जो पाली जो भाषा का कॉलम है उस भाषा के कॉलम में अपनी मातृभाषा पहली लिखना है, दूसरी भाषा जो है अपनी जो धम्म लिपि जिसे हम पाली भाषा कहते हैं वो पाली भाषा सेकंड लैंग्वेज लिखना है, तीसरी भाषा आप अपनी जो क्षेत्रीय भाषा है वो आप लिख सकते हैं या अंग्रेजी लिख सकते हैं। इस तरीके से ये तीन महत्वपूर्ण बिंदु पर यदि काम किया जाए तो यकीन मानिए भारत देश में कम से कम दस करोड़ लोगों के आसपास बौद्ध है, लेकिन वो बौद्ध लिखते ही नहीं। उसके वजह से, इस डर के वजह से कि अगर हमने लिख दिया तो उसके वजह से वो यानी हमको आरक्षण नहीं मिलेगा। और तो ये डर भय ख़त्म करने के लिए हम गांव-गांव भी घूम रहे हैं, जगह-जगह जा रहे हैं और लोगों को इसके कानून, कानूनी तथ्य। एक बात और महाराष्ट्र में बहुत चल रही है, वो ये, ये चल रहा है कि जाति के कॉलम में, जाति के कॉलम में अपने पूर्वजों की जात नहीं लिखना है और जाति नहीं, क्योंकि बुद्ध धर्म में जाति नहीं होती। ये बात बिल्कुल सही है कि बुद्ध धर्म में कोई जाति नहीं होती, क्योंकि बुद्ध जो बौद्ध व्यक्ति होता है उसके दिमाग में, उसके दिल में कोई जाति, कोई भेदभाव नहीं होता है। चूंकि आरक्षण जो है बाबा साहब ने संवैधानिक रूप से उसको दर्जा दिया है, हम लोग संविधान को मानने वाले लोग हैं, जो बौद्ध लोग हैं वो संविधान की रक्षा करने वाले लोग हैं, तो संविधान की रक्षा कैसे कर पाएंगे जब तक हम शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब लोगों को अपने में शामिल नहीं करेंगे। और अपने में शामिल करने के लिए उनकी संख्या बरकरार रखना जरूरी है। जिनको लगता है कि मेरे को आरक्षण नहीं चाहिए, मैंने अपना उच्च, लेकिन आपको नहीं चाहिए, कोई बात नहीं, लेकिन उनको तो चाहिए, उनको तो आवश्यकता है। शेड्यूल का, शेड्यूल का ट्राइब लोगों का अभी भी डेवलपमेंट जिस तरीके से होना चाहिए था वो नहीं हो पाया है। उनका एजुकेशन का स्तर, उनका शिक्षा का स्तर, उनका जीवन जीने का स्तर, उनका आर्थिक स्तर, बहुत सारे स्तर ऊंचे उठना बाकी है, यानी धारा प्रवाह में आना बाकी है, मुख्य धारा में आना बाकी है। इसलिए उनको उसका बेनिफिट लेने के लिए अपने जाति के कॉलम में अपने पूर्वजों की जाति लिखना जरूरी है। बाबा साहब के बहुत सारे परिश्रमों से तो ये सारी बातें हम पूरे जगह जगह गांव गांव प्रचार कर रहे हैं। हम जाति नहीं फैला रहे हैं, है ना, हम जाति नहीं फैला रहे, वो संवैधानिक एक प्रावधान है। शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल बोले तो अनुसूची, अनुसूची में वो लिखा हुआ है और जो अनुसूची में जो जातियां लिखी हुई है वही जाति लिखना है। अब अनुसूची में बौद्ध नाम की कोई जाति नहीं है और वह जाति के कॉलम में हमने बौद्ध लिख दिया तो क्या हो जाएगा कि हम झूठी जानकारी दे रहे हैं। इसलिए झूठी जानकारी नहीं दे, देना है। बौद्ध नाम की कोई जाति नहीं होती है, बौद्ध धर्म है और बौद्ध धर्म में किसी भी प्रकार की जातियां नहीं है। बाबा साहब के विचारों को पूरा करने के लिए ये कर, कर, करना और समझना जरूरी है। उसमें एक बार और मैं एक ऐड करना चाहूँगा कि जो एट्रोसिटी एक्ट है, जैसे कि बौद्धों के ऊपर अन्याय अत्याचार होगा तो तू वैसे भी रिजल्ट बराबर नहीं मिल पाता है। कानून में बहुत सारे जो, जो आ, क्या बोलते हैं, सामान्य, सामान्य वर्ग के लोग बैठे हुए वो हमको न्याय नहीं दे पाते, जातिवादी लोग न्याय कैसे दे पाएंगे। इसीलिए जो अनुसूचित जाति जनजाति जो अधिनियम है, वो जो अधिनियम के तहत उस पर हम जब कार्रवाई करेंगे तब वो उसके ऊपर में उसको सज़ा मिल सकती है। लेकिन ये मुमकिन तब होगा कि जब हम अपनी शेड्यूल कास्ट के जातियों में अपनी जाति लिखेंगे और वही अधिकार फिर हमें उपलब्ध होगा कि हम हमारे ऊपर यदि कोई अन्याय अत्याचार करता है या हमारे बहन बेटी पर कोई अन्याय अत्याचार करता है तो हम अनुसूचित जाति जनजाति जो अधिनियम है उसके तहत उनके ऊपर अपराध पंजीबद्ध कर सकते हैं। इस तरीके से गांव-गांव में हम जन जागरण कर रहे हैं।
बौद्ध लिखो, बौद्ध दिखो और बौद्ध बनो। संविधानिक बौद्ध होना एक अलग बात है और आचरण से बौद्ध होना ये दूसरी बात है है ना। बाबा साहब ने हमको संविधान दिया है तो संवैधानिक रूप से भी बौद्ध बनना है और आचरण से भी बौद्ध बनना है। पेंसिल से लिखे हुए परिप-, परिपत्र पर हस्ताक्षर नहीं करना है, पेन से लिखे हुए परिप-, परिप-, परिपत्र पर हस्ताक्षर करना है और वो तभी वो सही होगा और तभी वो उसका उचित लाभ सबको मिल पाएगा। छत्तीसगढ़ में जो बौद्धों की यानी शेड्यूल कास्ट लोगों की संख्या कम हो गई है, महाराष्ट्र में शेड्यूल कास्ट लोगों की संख्या कम हो गई, इसके वजह से जो शेड्यूल कास्ट लोग हैं, अनुसूचित जाति की जनजाति के लोग हैं, उनको नौकरियों में कमी आई है, उनको आरक्षण में कमी आई है। तो इस कमी को भरकर निकालने का एक ही म-, एक ही एक रास्ता है, धर्म के कॉलम में बौद्ध लिखो और जाति के कॉलम में अपनी पूर्वजों की जाति लिखो।
चलिए।